नमस्कार बच्चों, मैं आराधना वर्मा आज आप लोगों को क्लास सेवन का जो NCERT book है Vasant 2, उसमें चैप्टर नंबर है थ्री Himalaya ki betiyan, उसका प्रश्न अभ्यास आप लोगों को कराने जा रही हूँ। बच्चों, मैं आपके लिए पहले भी एक वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ अपने चैनल पे। मेरे चैनल का नाम है Hindi ki Padhai. उसमें इसी चैप्टर का पूरा व्याख्या बड़े ही सरल शब्दों में मैं आप लोगों के लिए कर चुकी हूँ। तो आप अगर उसको नहीं देखे हैं तो देख लीजिए, उसमें हार्ड वर्ड वगैरह सब कुछ मैं अच्छे से एक्सप्लेन की हूँ। आज हम लोग उसका अभ्यास देखेंगे इसी चैप्टर का। तो बच्चों, आपके बुक में पेज नंबर फिफ्टीन पे पहला प्रश्न है, नदियों को माँ मानने की परंपरा हमारे यहाँ काफ़ी पुरानी है, लेकिन लेखक नागार्जुन उन्हें और किन किन रूप में देखते हैं? तो हम लोग तो इसको माँ मानते हैं, पर इस कहानी में, इस लेख में नागार्जुन ने नदी को किस किस रूप में देखा है? तो इसका आंसर होगा, लेखक नदियों को माँ मानने की परंपरा से पहले इन नदियों को स्त्री के सभी रूपों में देखते हैं। स्त्री के सभी रूपों में नागार्जुन उन नदी को देखते हैं, जिसमें वो उसे बेटी के समान प्रतीत होती है पहले, इसलिए वो इसलिए तो लेखक नदियों को हिमालय की बेटी कहता है पहले। कभी वह इन्हें प्रेयसी की भांति प्रेममयी कहता है। जिस तरह से एक प्रेयसी अपने प्रियतम से मिलने के लिए आतुर है, उसी तरह कौन कह रहे हैं? नागार्जुन कह रहे हैं, उसी तरह ये नदियाँ सागर से मिलने को आतुर होती हैं। इस कहानी में नागार्जुन ने ऐसा बताया है नदियों के बारे में। तो कभी लेखक को उसमें ममता के रूप में बहन की सम, आ, आ, कभी लेखक को वह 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 ममता के रूप में बहन के समान प्रतीत होती है। कौन? नदी, जिसके सम्मान में वह हमेशा हाथ जोड़े शीश झुकाए खड़ा रहता है, लेखक नागार्जुन। फिर दूसरा प्रश्न है, सिंधु और ब्रह्मपुत्र की क्या विशेषताएं बताई गई हैं इस कहा लेख में? ठीक है, हम लोग इस लेख के बारे में ही पढ़ रहे हैं। तो इस लेख के अनुसार इनकी विशेषताएं इस प्रकार है। सिंधु और ब्रह्मपुत्र ये दोनों ही महानदी हैं। इन दोनों महानदियों में सारी नदियों का संगम होता है, इसलिए इनको महानदी कहा जाता है, क्योंकि जितनी भी छोटी छोटी नदियाँ हो, नदियाँ होती हैं वो आकर के सब इसी दो महानदी में आकर के मिलती हैं। ये भौगोलिक व प्राकृतिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण नदियाँ हैं। क्यों भौगोलिक और प्राकृतिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है? क्योंकि ये डेल्टा का फॉर्मेशन करती हैं। साथ ही साथ मत्स्य पालन इसमें काफ़ी ज़्यादा होता है। चावल की फसल व जल के स्रोत का भी ये काफ़ी अच्छा साधन है कई राज्यों में और कई देशों में। ठीक है, फिर है, ये दोनों ही पौराणिक नदियों के रूप में विशेष पूजनीय व महत्वपूर्ण है। तो हिंदू धर्म के लोग इन दोनों नदियों को पूजते हैं और पुरानी हमारी कथाओं में, धार्मिक कथाओं में इन दोनों नदियों का काफ़ी महत्वपूर्ण बताया, महत्व बताया गया है। फिर है क्वेश्चन नंबर थ्री, काका कालेलकर काका कालेलकर ने नदियों को लोकमाता क्यों कहा है? उन्होंने काका कालेलकर ने अपने लेख में नदियों को लोक माता कहा है, क्योंकि माता कौन होती है जो अपने पुत्रों का जब तक जीवित रहती है भला चाहती है। तो यहाँ पे आंसर में हम लोग देखते हैं कि काका कालेलकर ने ऐसा क्यों कहा था। नदियों को लोकमाता कहने के पीछे काका कालेल कालेलकर का नदियों के प्रति सम्मान है। वो नदियों को सम्मानित भाव से देखते हैं, क्योंकि ये नदियाँ हमारा आरंभिक काल से ही माँ की भांति भरण पोषण करती आ रही है। माँ का मुख्य कार्य क्या है? वो बच्चे को जन्म देने से, जब बच्चा उसके पेट में रहता है तब से लेकर के जब तक बच्चा उसके सामने रहता है, हमेशा उसके भरण पोषण का वो ख्याल रखती है। ठीक वैसे ही नदियाँ भी आरंभ से, जब से सभ्यता के आरंभ हुई है तब से हम हम सभी लोगों का भरण पोषण करती आ रही है। यह हमें पीने के लिए पानी देती है नदियाँ। तो दूसरी तरफ इसके द्वारा लाई हुई उपजाऊ मिट्टी खेती के लिए, ये जो फर्टाइल मिट्टी बाहर में अपने साथ लेके आती है, वो मिट्टी क्या होती है? उपजाऊ मिट्टी खेती के लिए बहुत उपयोगी होता है, बहुत यूजफुल होता है वो खेती के लिए। ये मछली पालन में भी बहुत उपयोगी है। नदी में हम मछली पालन कर सकते हैं और जीविका का ये बहुत बड़ा साधन होता है। अर्थात ये नदियाँ सदियों से हमारी जीविका का साधन रही है। हिंदू धर्म में तो ये नदियाँ पौराणिक आधार पर भी विशेष पूजनीय है। हिंदू धर्म में तो जीवन का अंतिम यात्रा भी, जीवन का अंतिम यात्रा हिंदू धर्म में ऐसे पूजनीय तो माना ही जाता है, साथ ही साथ जब मर जाता है कोई तो उसका अंतिम यात्रा यानी उनका जो राख होता है जलाने के बाद वो भी नदी में मिला दिया जाता है। सो उनका हम क्या कह सकते हैं कि उनकी अंतिम यात्रा भी इन्हीं से मिलकर समाप्त होती है। यानी कि जिस माँ ने हमें जन्म दिया था, जिस माँ के कारण हमारी सृष्टि हुई थी, हम उसी में जाकर समा गए। इसलिए ये हमारे लिए माता के समान है जो सबका कल्याण ही करती है। तो जन्म से लेकर मृत्यु तक नदियाँ क्या करती है? हमारा कल्याण करती हैं, इसलिए इसे हम लोक माता कहते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, हिमालय की यात्रा में लेखक ने किन किन की प्रशंसा की है? तो ये जो लेख लेखक लिखे हैं इसमें वो किस किस चीज़ की प्रशंसा किए हैं, किस किस चीज़ की वो इसमें इम्पोर्टेंस को बताए हैं। लेखक ने हिमालय यात्रा में निम्नलिखित की प्रशंसा की है। तो नीचे लिखे हुए जो भी चीज़ें उन सब की उन्होंने प्रशंसा की है। किस किस चीज़ की? पहला तो उन्होंने हिमालय की छटा की, हिमालय कितना खूबसूरत है उसका वो प्रशंसा किए हैं, वर्णन किए हैं। दूसरा, हिमालय से निकलने वाली नदियों की अटखेलियों की किस तरह से वो अटखेलियाँ कर रही हैं छोटे बच, छोटी बच्ची की तरह, उसकी वो प्रशंसा किए हैं। तीसरा क्या है, उसकी बर्फ़ से ढकी पहाड़ियों की सुंदरता की, हिमालय की जो पहाड़ियाँ हैं उस पर किस तरह से बर्फ़ ढका है और कैसे सुंदर दिख रहा है, उसकी वो प्रशंसा किए हैं। फिर है चौथा, पेड़ पौधों से भरी घाटियों की भी वो प्रशंसा किए हैं कि कैसे नदियाँ उससे बहती हुई अटखेलियाँ करते हुए गुजर रही हैं। फिर वो वहाँ जो घाटी में देवदार, चीड़, सरोद, चिनार, सफ़ेदा, कैल से भरे जंगलों जंगल हैं हिमालय की घाटियों में, उनकी भी वो क्या किए हैं, वो प्रशंसा किए हैं। Question number sixteen, page number sixteen में क्वेश्चन नंबर टू है, निर्जीव वस्तुओं को मानव संबंधी नाम देने से निर्जीव वस्तुएं भी मानव जीवित हो उठती हैं। तो अगर नॉन लिविंग चीज़ों को भी आप लिविंग की तरह कोई नाम देंगे और उसकी उसका वर्णन करेंगे तो आपको लगेगा कि उस नॉन लिविंग थिंग में, निर्जीव में भी क्या हो गया है, जान आ गया है। लेखक ने इस पाठ में कई स्थानों पर ऐसे प्रयोग किए हैं। तो लेखक ऐसा कई बार इस लेख में करने की कोशिश की है, जैसे कि यहाँ पर कुछ उदाहरण दिया गया है। परंतु इस बार जब मैं हिमालय के कंधे पर चढ़ा तो वे कुछ और रूप में सामने थीं। यहाँ पर वो हिमालय को भी एक मनुष्य के रूप में बता रहे हैं और नदियों को भी उनकी बेटियों के रूप में बता करके यहाँ पर उसका वर्णन किए हैं। फिर यहाँ है काका कालेलकर ने नदियों को लोकमाता कहा है। जिस इस काका कालेलकर जो है वो भी जैसे अपने लेख में नदियों को लोकमाता कह के उनको सजीव रूप में वर्णित वर्णन करने की कोशिश किए हैं। तो बच्चों यहाँ प्रश्न है, पाठ से पाठ से इसी तरह के और उदाहरण आपको ढूंढना है। तो यहाँ आंसर होगा कि इस पाठ में इसी तरह के और भी कुछ पंक्तियाँ हैं, जैसे कि संभ्रांत महिला की भांति वे प्रतीत होती थीं। नदी के बारे में सम, एक महिला से उसको जोड़ करके और उसको सजीव रूप देने की लेखक कोशिश किए हैं। दूसरा है जितना कि इन बेटियों की बाल लीला देखकर, तो यहाँ पर इसमें बोले हैं एक बार लेखक कि मुझे तो कली और लड़कियों को देखकर भी इस तरह के भाव नहीं जगते थे जितना कि इन बेटियों की बाल लीला देखकर। तो इस तरह से वो यहाँ पर भी नदी को सजीव मान रहे हैं। बूढ़े हिमालय की गोद में बच्चियाँ बनकर ये कैसे खेल करती हैं। यहाँ पर हिमालय और नदियों को, हिमालय को पिता और नदियों को बच्चियाँ मान करके सजीव रूप देने की नागार्जुन कोशिश किए हैं। चौथा है, हिमालय को ससुर और समुद्र को दामाद कहने में भी कुछ झिझक नहीं होती है। तो यहाँ पर हिमालय को ससुर बना दिया गया और समुद्र को दामाद, तो इस रूप में उन दोनों को सजीव वर्णन नागार्जुन करने की कोशिश किए हैं। फिर है क्वेश्चन नंबर थ्री, पिछली कक्षा में आप विशेष विशेषण और उसके भेदों से परिचय प्राप्त कर चुके हैं। तो बच्चों आपको विशेषण और उसके भेद के बारे में तो अच्छी तरह से पहले ही पता हो चुका है सिक्स में। तो अब हम लोग कुछ क्वेश्चन करेंगे ग्रामर बेस्ड। नीचे दिए गए विशेषण और विशेष्य का मिलान कीजिए। तो विशेषण क्या होता है बच्चों? विशेषण वो शब्द होता है जो किसी संज्ञा शब्द की विशेषता बताए। विशेषण संज्ञा की विशेषता बताता है और जिस संज्ञा शब्द की वो विशेषता बताता है उस संज्ञा शब्द को विशेष्य कहा जाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है कि नीचे कुछ विशेषण है, नीचे में कुछ विशेषण है और कुछ विशेष्य है। तो उन दोनों को हमें क्या करना है, हम दोनों उन दोनों को हमें मैच कर देना है, मैचिंग करना है सही सही। तो यहाँ पर चलिए आप कोशिश कीजिए एक बार करने के लिए। आ, मैं आपको एक सेकेंड का समय देती हूँ। चलिए अब मैं आप लोगों को आंसर बताती हूँ। तो यहाँ पर बच्चों क्या होगा, संभ्रांत एक विशेषण है और ये किस विशेष के लिए उपयोग होगा, महिला। वर्षा तो ऑलरेडी यहाँ किया हुआ है, मूसलाधार वर्षा, संभ्रांत महिला, चंचल नदियाँ, समतल आंगन, घना जंगल। तो इस तरह से हम इनको आपस में मिला सकते हैं। देखिए इसी तरह से यहाँ मिला हुआ है, संभ्रांत महिला, चंचल नदियाँ, समतल आंगन, घना जंगल और मूसलाधार वर्षा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। द्वंद्व समास के दोनों पद प्रधान होते हैं। इस समास में और शब्द का लोप होता है। तो जो द्वंद्व समास होते हैं उनके बीच और शब्द का वो लोप होता है, वो वहाँ पर डिसअपियर रहता है। जैसे राजा और रानी, तो यहाँ पर राजा और रानी होना चाहिए, पर और के बदले में यहाँ पर ये डैश का चिन्ह आ गया है। राजा और रानी को एक साथ लिख करके डैश से मिला दिया गया। तो ये डैश जो है वो और शब्द के लिए एक्चुअली है, जो कि यहाँ पर डिसअपियर है, और शब्द यहाँ पर डिसअपियर है, विलुप्त है। समास है, ये राजा रानी जो है वो एक द्वंद्व समास है, जिसका अर्थ है राजा और रानी। पाठ में कई स्थानों पर द्वंद्व समासों का प्रयोग किया गया है, इन्हें खोजकर वर्णमाला क्रम में लिखिए।
तो आपको पाठ से ऐसे ही बहुत सारे द्वंद्व समास के शब्द खोजने हैं और खोजने के बाद उसको आपको वर्णमाला क्रम यानी कि शब्दकोश डिक्शनरी में जिस तरह से आप खोजते हैं उस क्रम में उसको अरेंज करना है। ठीक है, यहाँ पे कुछ शब्द ढूंढा हुआ है और वो डिक्शनरी के क्रम में हम लोग अभी अरेंज करेंगे। तो बच्चों यहाँ पे देखिए, जैसे कि माता पिता, तो यहाँ पर यहाँ पर और शब्द विलुप्त है, माता और पिता होना चाहिए पर माता पिता द्वंद्व समास है ये। ठीक है, भाई बहन, भाई और बहन होना चाहिए पर इसको हम लोग इस तरह से लिखते हैं द्वंद्व समास में। सास और ससुर, पर इसको सास ससुर लिखते हैं। राम सीता, यहाँ होना चाहिए था राम और सीता। पति और पत्नी, तो यहाँ पे हम लोग लिखते हैं द्वंद्व समास में इसको पति पत्नी। तो अगर आप इसको डिक्शनरी के क्रम में सजाएंगे तो सबसे पहले क्या आता है, प आता है, तो पहला पति और पत्नी हो जाएगा। उसके बाद भ आता है तो दूसरा हो जाएगा भाई बहन। फिर डिक्शनरी में अगर आप वर्णमाला के क्रम में इसको देखेंगे तो उसके बाद क्या आता है, भ के बाद म आता है, यानी कि तीसरा हो गया माता पिता। इसके बाद फिर क्या आता है, र आता है, तो ये हो गया मा राम और सीता, ये चौथा नंबर पे हो गया। इसके बाद सबसे अंत में क्या हो जाएगा, सास और ससुर। तो इस तरह से हम इसको डिक्शनरी के क्रम में अरेंज कर चुके। तो अच्छा, फिर यहाँ पर बच्चे नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव, नदी को उल्टा लिखने से दीन होता है, जिसका अर्थ होता है गरीब। ठीक है, नदी को अगर आप उलट कर लिखेंगे, नदी को अगर आप उलट कर लिखेंगे तो वो बन जाएगा दीन, जिसका अर्थ क्या होता है, गरीब। आप भी पांच ऐसे शब्द लिखिए जिससे उल्टा लिखने पर सार्थक शब्द बन जाते हैं। तो इसको उलटने पर भी जो शब्द बना वो सार्थक शब्द था। तो ऐसे आपको पांच शब्द लिखने हैं। प्रत्येक शब्द के आगे संज्ञा का नाम भी लिखिए। अगर जब आप उलट देते हैं तो वो किस तरह का संज्ञा बना, वैसे ही शब्द आपको बनाना है और संज्ञा का नाम भी लिखना है। जैसे यहाँ नदी को जब पलट दिया गया तो ये दीन बना, जो कि भाववाचक संज्ञा है। चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे पांच शब्द हैं। तप उलटने पे बनता है पत, पत एक भाववाचक संज्ञा है। राज पलटने से बनता है जड़ा, ये भी एक भाववाचक संज्ञा है। नव को पलटने पे ये वन बनता है, ये जातिवाचक संज्ञा, वन जातिवाचक संज्ञा है। गल को पलटने पे लग बनता है, ये एक भाववाचक संज्ञा है। राम को पलटने पे मरा बनता है और यह एक भाववाचक संज्ञा है। तो बच्चों इस तरह से हमारा अभ्यास खत्म हुआ। देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले वीडियोस का आपको नोटिफिकेशन मिले। नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर दबा लें अगर आप नोटिफिकेशन चाहते हैं अगले वीडियो के बारे में। कमेंट करके लिखिए आपको वीडियो कैसा लगा। साथ ही साथ आप लाइक बटन भी दबा दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।